हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं spicejet लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 37.60 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में स्टॉक में लगभग 4.44% जो है ऊपर के लेवल पे हमें कारोबार करता हुआ दिखाई दे रहा है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत ही शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्टॉक में जो है ऑलमोस्ट अगस्त मंथ में इसने हाई लगाया था 52.33 का, फिर यहाँ से हमें इसमें कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिली। फिर यहाँ पे 29 सितंबर 2022 को इसी लेवल पे आने के बाद यहीं से हमें ऊपर की ओर बाउंस देखने को मिला। यहीं से एग्जैक्टली क्यों बाउंस देखने को मिला, क्योंकि पहले भी स्टॉक जो है मल्टीपल टाइम यहीं से ऊपर की ओर हमें बाउंस करता हुआ दिखाई दे चुका था। तो एग्जैक्टली यहाँ पे भी देखिए आप दिसंबर मंथ में यहीं से हमें बाउंस देखने को मिला। फाइनली फिर यहाँ पे ये लेवल ब्रेक हुआ 14 फरवरी को, फिर यहाँ से ब्रेकडाउन ये जो है हमारा फेल हो चुका है, क्योंकि पिछले दो दिन से हमें इसमें कंटिन्यूसली तेजी देखने को मिल रही है। अगर हम कल की भी बात करेंगे तो स्टॉक में ऑलमोस्ट 7 से 8% की तेजी देखने को मिल चुकी थी और आज भी ऑलमोस्ट स्टॉक जो है 4.5% ऊपर के लेवल पे जो है कारोबार करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो इसके चलते फर्दर हमें तेजी ऊपर की ओर कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। लेकिन फाइनेंशियल्स की बात करेंगे तो थोड़े से दिक्कत वाले हैं, क्योंकि अगर आप यहाँ पे चेक कर लेते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने है। प्रॉफिट्स में बहुत ही बड़ी हमें गिरावट देखने को मिली है, रेवेन्यू में हल्का सा जंप देखने को मिल रहा है, लेकिन moderate numbers of red flag भी यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जो कि बहुत ज्यादा दिक्कत वाली बात है। तो और यहाँ पे एमएसीडी इंडिकेटर की बात करेंगे तो एक बुलिश क्रॉसओवर हमें यहाँ पे देखने को मिला है, जो कि मजबूती की सिग्नल दे रहा है। टेक्निकल चार्ट परफेक्ट है, ओके, लेकिन इसके बाकी की चीज़ें भी अगर हम कंपेयर करते हैं तो वो निगेटिव हैं। तो इन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रख के ही आपको उसमें एंट्री का प्लान करना है। फ्रेश एंट्री का प्लान करते हो तो 34 का जो है स्टॉप लॉस रख के आप जो है इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करें। और देखिए बाकी के सारे पॉइंट्स निगेटिव होने की वजह से आप लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म के लिए नहीं होल्ड कर सकते। अगर आप प्लान कर रहे हो स्विंग ट्रेडिंग के लिए तो ही आप इसमें जाइए, या फिर एक से दो दिन के लिए प्लान करते हो तभी आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान बनाएं। और जब भी आप कोई भी एनालिसिस की वीडियो देखते हैं तो दोस्तों पूरी वॉच करिए ताकि आपको उसमें पॉजिटिव और निगेटिव सारे पॉइंट्स पता चले। और एक बात, आपने अभी तक एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद सर्च बॉक्स में हमें स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें spicejet का देखना है तो यहाँ पे हम स्टॉक का नाम सर्च करेंगे। spicejet सर्च करने के बाद देखिए स्टॉक का नाम हमारे सामने दिखाई दे रहा है, उस पर हमें टैप करना है। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में ऐड हो जाएगा। अगेन हम इस पर टैप करेंगे, कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, नीचे के साइड चार्ट्स और स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं पे देख सकते हो। हमने जस्ट ही चार्ट पे एनालिसिस किया है तो बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हो तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हो तो आप इंट्रा डे में करेंगे। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करनी है। मान लीजिए हमें इसकी यहाँ पे 200 क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे 200 क्वांटिटी एंटर करेंगे। लिमिट और मार्केट का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लिमिट यानी कि स्टॉक को आप अपने मनपसंद प्राइस पे खरीद सकते हो, जैसे कि इसकी प्राइस चल रही है 37.55। अगर आप इसको 37 पे बाय करना चाहते हो तो आप यहाँ पे एंटर करके रखेंगे, जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली यहाँ पे हम बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।